को अस करी है नगर कोतबलिया, मांस फैलाए गिद्ध रखबरिया, मूस भय नाव मंजार कर हरिया, दादुर सोबे सरप पहरुआ, बैल बियाए गाय भय बंझा, बछरू दुहिए तीन तीन संझा, नित उठ सिंह सियार से जूझे, कबीर के पद कोई बिरले बूझे। सदगुरु कबीर इस दुनिया वालों का आचार विचार देखकर हमेशा उल्टी वाणी का प्रदर्शन करते हैं। लोग कहता है कबीर उल्टा बोलते हैं, कबीर तो बिल्कुल सुल्टा बोलते हैं। केवल व्यंग है व्यंग। दुनिया का चाल देखकर सदगुरु कबीर व्यंग वाणी बोले। को अस्करी है नगर कोतवलिया। थाना में कोतवाल होता है, चौकीदार। गांव नगर शहर का वो चौकीदारी करता है, कोतवाली करता है। कहीं डकैत ना आ जाए, चोर ना आ जाए, किसी के घर में सेंध न काट दे, किसी का लूटपाट न कर ले, इसलिए कोतवाल रखा गया, चौकीदार रखा गया। सदगुरु कबीर चिंतन मुद्रा में इस काया रूपी नगर, ये काया एक नगर है, जैसे एक नक्शा होता है, एक प्लॉट होता है। इस गरैया का प्लॉट 200 बीघा, 250 बीघा या 500 बीघा का रकबा हो, लेकिन नक्शा होगा मुश्किल से एक हाथ कागज में। रकबा और नक्शा में बहुत बड़ा अंतर है। वैसे एक नगर बाहर है, एक नगर ये काया है, ये पिंड है और बाहर में ब्रह्मांड है।
इस काया रूपी नगर की कोतवाली की चर्चा सदगुरु कबीर दुनिया के लोगों के साथ करना चाहते हैं। इस काया रूपी नगर का कोतवाली कौन करेगा? चौकीदारी कौन करेगा? इसको कौन जोगेगा? पूरे दुनिया के लोग किसके कोतवाली में जीना चाहते हैं? किसके रखवारी में सुरक्षित रहना चाहते हैं? जहां मांस फैलाए गिद्ध रखवरिया, अगर दो चार दस कुंटल मांस का ढेर कहीं लगा दिया जाए और गिद्ध को रखवारी दिया जाए तो क्या गिद्ध मांस का रखवारी करेगा? बिल्कुल हूबहू वही बात तो चल रहा है। गिद्ध है क्या मेरे जीवन में? जो गिद्ध मांस को खाता है वो गिद्ध है क्या? अभी जो चर्चा चल रही थी, अखंड साहेब कर रहे थे, ये गिद्ध है वासना, ये गिद्ध है इच्छा, ये गिद्ध है मन। कबीर साहब बीजक से कहते हैं, भाई रे गैया एक बिरंची दियो है, गैया भार अभार भव भारी, नौ नारी के पानी पियतु हैं, तृष्णा तैयो न बुझाई। कोठा बहत्तर औलो लावे, वज्र के वार लगाई, आ खूंटा गाड़ी दवरी दृढ़ बांधे तैयो तोड़ पराई। ईसा तो और है सातो, नौ और चौदह भाई, एतिक ले गैया खाए बढ़ायो, गैया तैयो ना अघाई। पुरता में राती है गैया, श्वेत सिंह है भाई, अवरन बरन किछुओ नहीं वाके, खद अखद दही खाई। ब्रह्मा विष्णु खोज ले आए, शिव सनकादिक भाई, अशेष सहस्त्र वाके खोज पड़े हैं, लेकिन गैया कितहू न पाई। ये वासना रूपी गैया, इच्छा रूपी गैया, भाई रे गैया एक बिरंची दियो है। बिरंची माने ब्रह्मा।
सारे दुनिया के हिंदू समाज का कहना है कि ब्रह्मा इस पूरे दुनिया का सृष्टि करता है, मनाया। सदगुरु कबीर कहते हैं तो बनाने वाला जितने औरत और मर्द हैं दुनिया के अंदर, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, सब लोगों को एक इच्छा रूपी गाय दे दिया है। भाई रे गैया एक बिरंची दियो हैं, गैया भार अभार भव भारी। अगर ज्ञान आपके पास है, अगर आत्मज्ञान आपके पास है, तो गाय में कोई भार नहीं। आप बीड़ी नहीं पीते हैं, आप सिगरेट नहीं पीते हैं, ज्ञान है आपके पास। आप दारू नहीं पीते हैं, आप तारी नहीं पीते हैं, आप गांजा नहीं पीते हैं, आप भांग नहीं पीते हैं, आप जर्दा किमाम नहीं खाते हैं, आप शिखर पराग नहीं खाते हैं, आप चाय नहीं पीते हैं, गाय कोई भार नहीं है, कोई बीमारी आपको गैया नहीं देगी, आपके जीवन कोई दुखमय बना नहीं सकेगी। गैया भार अभार, इस गाय में अगर ज्ञान है तो जीवन हल्का रहेगा, ज्ञान नहीं है तो एक आध दर्जन बाल बच्चा पैदा किए और अपने जीवन को भार बना लिए। आप ये गाय ज्ञान है तो इसमें कोई भार नहीं है, अज्ञान नहीं है तो कितने लोगों का चीता जल गया, दारू पीते पीते किडनी फेल हो गया, कितने लोगों का गांजा पीते पीते बीड़ी सिगरेट पीते कैंसर हो गया, चीता जल गई इनकी। कितने लोगों का दारू पीते पीते प्लॉट के प्लॉट बिक गया, पत्नी के जेवर बिक गया, गाय भैंसी बिक गया। इतना भार है गाय में, अगर ज्ञान आपके पास नहीं है तो गाय इतना भार है कि कितना आदमी बेटी के ब्याह के चलते पॉइजन खा के मर गया, अपने जीवन को भार बना के। गैया भार अभार, गाय में कोई भार नहीं है, अगर ज्ञान है तब, अज्ञान नहीं है तो भार भव भारी। अज्ञान नहीं है तो गैया आपके जीवन को नरक बनाएगी, आपके जीवन को इतना भार बना देगा जो आप जीना पसंद नहीं करेंगे और डूब के रेल में कट के आग लगा के फांसी लगा के आप दुनिया से चले जाएंगे। ये इच्छा आपके जीवन को बर्बाद करके छोड़ेगा। वासना। दारू पीना तो फैशन है, हम रुपया नहीं, रुपया कमाते हैं, दारू नहीं पिएंगे तो समाज में लोग क्या कहेगा, ये तो बिल्कुल गेल गुजरल आदमी है। शिकायत होता है अगर धन हो गया और नौकरी मिल गई अच्छी या दारू नहीं पीते हैं तो लोग शिकायत करेगा आपका, ये तो बिल्कुल कंजूस है, बिल्कुल बेकार है।
भाई रे गैया एक बिरंची दियो है, गैया भार आभार भव भारी, ई गैया नौ नारी के पानी पियतु हैं, नौ इंद्रियानी के पानी पी रही है इच्छा रूपी गाय। आंख, कान, नाक, जिभ्या, त्वचा सबकी पानी पानी पी रही है, सबका स्वाद ले रही है इच्छा रूपी गाय। आंख को चाहिए सिनेमा, सर्कस, थिएटर, नौटंकी, विदेशिया। कान को चाहिए गजल, फिल्मी, कवाली, भोजपुरी। नाक को चाहिए इत्र, फुलेल, चमेली, बेली। जिभ्या को चाहिए तारी, दारू, मांस, मछली, गांजा, भांग। और त्वचा को चाहिए विषय का आनंद। इस सब का रस ये गाय ले रही है। नौ नारी के पानी पियतु हैं, तृष्णा तैयो न बुझाई, तब भी गाय की तृष्णा नहीं मिट रही है इच्छा रूपी गाय के।